फ्रेंड्स, जब भी हमें मिठाई खाने का मन होता है तब हम क्या करते हैं, मार्केट जाते हैं और वहाँ से लेके आते हैं। लेकिन अगर हम इसे घर पर ही बना ले तो? Hello friends, welcome to beena'skitchen. आज हम बनाने वाले हैं rasmalai की रेसिपी, जिसका टेस्ट और टेक्सचर बिल्कुल मार्केट जैसा होगा, जैसे कि हलवाई बनाते हैं। और आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है और ये बिल्कुल माउथ मेल्टिंग रेसिपी तैयार हुई है। तो रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो इसके लिए हमने यहाँ पे डेढ़ लीटर दूध को गर्म करने के लिए रख दिया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं थोड़ी देर में दूध में बॉयल आने लगा है। तो आप चाहे तो इसे विनीगर से फाड़ सकते हैं या तो फिर नींबू के जूस से। हम आज इसे पानी से फाड़ रहे हैं। जी हाँ, ये पानी है पनीर का पानी, यानी कि छेने का पानी। तो छेने का पानी कैसे तैयार होगा ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके छेने का पानी डालेंगे। तो दूध के गर्म हो जाने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया है और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम छेने का पानी डालते जा रहे हैं। तो इसमें इतना ही पानी डालें जितना में ये जो दूध है वो कर्डल हो जाए, यानी कि फट जाए। तो ये देखिए दूध जो है वो फटने लगा है और इसमें से पनीर और पानी जो है वो अलग होने लगा है। तो फ्रेंड्स, ये जो पानी पनीर से अलग हुआ है, यही पानी जो है वो छेने का पानी होता है। तो इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। नेक्स्ट टाइम जब भी आप पनीर बनाएं, rasmalai बनाएं या रसगुल्ले बनाएं तो उसमें इस पानी का आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ हम इस पानी को छान लेते हैं। तो यहाँ पनीर और पानी हम इसमें डालते जाएंगे और आप किसी भी कपड़े का यूज़ कर सकते हैं इसमें इसे छानने के लिए। तो ये देखिए हमने सारे पनीर को इसमें डाल लिया है और अब हम इसमें थोड़ा पानी डाल लेते हैं। अब हम इसे टांग देते हैं। तो इसे बांध करके आप इसे टांग दें एक घंटे के लिए, ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। फ्रेंड्स, अगर आप पानी से पनीर को नहीं फाड़ रहे हो तो आप नींबू या तो विनीगर का यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप दो चम्मच नींबू या विनीगर पानी में मिक्स करें और उसे आप दूध में थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएं जब तक कि दूध फटे नहीं। तो देखिए आप यहाँ पे हमने एक लीटर दूध लिया है जिसे कि हम रबड़ी बनाएंगे और बीच-बीच में इसे आप चलाते जाएं ताकि जो दूध है वो लगे नहीं नीचे तले से। और इस दूध को हमें गाढ़ा कर लेना है। अगर आपके पास केसर हो तो थोड़ा सा आप केसर डाल लें। और यहाँ हमने इसमें आधा कप चीनी डाल लिया है। तो फ्रेंड्स, रबड़ी जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है, तो इसे आप थोड़ा पतला ही रखें ताकि rasmalai में जो दूध है वो अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो सके। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसका यूज़ ना करें, बिल्कुल ऑप्शनल है। और यहाँ हमने डाल लिया है इलायची का पाउडर। फ्रेंड्स, आप इसमें एक चुटकी हल्दी का पाउडर यूज़ कर सकते हैं जिससे इसका कलर काफ़ी अच्छा आएगा। तो ये देख सकते हैं हमने पनीर को भी निकाल लिया है और अब इसे हम अच्छी तरह से मैश करते हैं।
तो पनीर को हमें बिल्कुल अच्छी तरह से मैश करना है ताकि बिल्कुल इसका जो टेक्सचर है ना स्मूथ सा हो जाए। अभी आप देख सकते हैं जो पनीर है वो बिल्कुल भी स्मूथ नहीं है, ये थोड़ा दानेदार सा है। तो हाथ की हथेली से आप देखिए इस तरह से आप इसे मसलते हुए बिल्कुल स्मूथ सा बॉल बना लें। फ्रेंड्स, अब हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल लेते हैं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें अरारोट भी डाल सकते हैं। तो चलिए अब इसे फिर से हम मिला लेते हैं और इसे फिर से हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए बिल्कुल चिकना सा डो की तरह तैयार कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारा जो पनीर है काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होने लग गया है। तो इसे थोड़ा सा और हमें मसलते हुए मिक्स कर लेना है। हमारा ये डो तैयार हो चुका है। अब हम इसमें से बॉल बनाना शुरू कर लेते हैं। डो हमारा बिल्कुल सॉफ्ट सा तैयार हो गया है और इसमें से छोटे छोटे से हम लोई ले लेते हैं। फ्रेंड्स, आप छोटा या बड़ा अपने हिसाब से इसमें से बना सकते हैं। यहाँ हम गोल गोल rasmalai बना रहे हैं, आप चाहे तो चपटा सा rasmalai भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आप इसे गोल कर लें और अगर आपको चपटी बनानी है तो गोल करने के बाद आप हाथ से प्रेस कर लें ताकि ये बिल्कुल चपटा सा हो जाए। तो चलिए अब चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिया है डेढ़ कप चीनी और इसमें हम डाल लेते हैं चार कप पानी। फ्रेंड्स, इसमें पानी हमें ज़्यादा लगता है क्योंकि जो हमारे रसगुल्ले के बॉल्स बनेंगे वो इसमें अच्छी तरह से बॉईल होंगे और फूल करके बड़े हो जाते हैं। तो अब हम इसे चाशनी को मेल्ट होने देते हैं। हमें यहाँ पे कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी को अच्छी तरह से मेल्ट कर लेना है। तो बीच बीच में हमने इसे चला लिया है। देख सकते हैं इसमें अच्छा सा बॉईल आने लगा है। तो आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, इसमें जब बॉईल आने लगे तभी हम इसमें रसगुल्ले को डालेंगे। एक बार में पूरा रसगुल्ला ना डालें, एक एक करके हम इसमें रसगुल्ले को डालेंगे। ये देखिए इस तरह से एक एक करके रसगुल्ले को हम डालते जाएँगे। ये देखिए अब हम इसे अच्छी तरह से बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। फ्रेंड्स, इन रसगुल्लों को बॉईल होने के लिए करीब करीब हमें 12 से 15 मिनट के लिए रखना होगा। तो देख सकते हैं ये रसगुल्ले जो है थोड़े थोड़े बड़े होने शुरू हो गए हैं। इसे अब हम ढक देंगे। बीच बीच में हम इसका ढक्कन को हटाते जाएँगे और इसे हल्का सा आप हिला लें। तो ये देख सकते हैं रसगुल्ले काफ़ी बड़े होने लगे हैं। तो बीच बीच में हमने इसे हल्का हल्का हिला लिया है। और ध्यान रखें फ्रेंड्स कि रसगुल्ले जो है वो टूटे नहीं। तो बहुत ज़्यादा शार्प सा स्पैचुला इसमें यूज़ ना करें। फ्रेंड्स, आप इसमें इलायची का पाउडर यूज़ कर सकते हैं या तो इलायची को इस तरह से हमने कूट करके इसमें डाल लिया है। इससे इसका जो टेस्ट है काफ़ी अच्छा आएगा।
इन रसगुल्लों को देख करके मुंह में आ गया ना पानी। फ्रेंड्स, आप इसे इसी तरह से भी रसगुल्ले की तरह ही खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। या तो फिर आप इसे रबड़ी में डालें जिससे कि ये rasmalai की तरह लगे। तो ये देख सकते हैं हमने इसे बीच-बीच में इस तरह से हिला लिया है। अब हम इसे फिर से ढक देते हैं ताकि ये थोड़े और बड़े हो जाएं। और ये थोड़ी देर में आप देख सकते हैं हमारे रसगुल्ले बिल्कुल अच्छी तरह से फूल चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा ये बड़े हो चुके हैं साइज़ में। तो हमने पहले काफ़ी छोटे-छोटे से बॉल्स डाले थे, अब ये बॉल्स जो है काफ़ी बड़े हो चुके हैं। रसगुल्ला हमारा तैयार हो चुका है। तो इस रसगुल्ले को हमने हल्का ठंडा कर लिया है, बहुत ज़्यादा ये गर्म नहीं है। अब इसमें से हल्का हल्का चाशनी हम निकालते जाएंगे, बहुत ज़्यादा प्रेस ना करें वरना ये टूट भी सकते हैं। हल्का सा इसका हमने प्रेस करके इसका जो चाशनी है उसे हल्का सा निकाल लिया है और इसे एक बोल में डालते जाएंगे। अब हम इसमें रबड़ी डाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, रबड़ी जो है वो हल्की गुनगुनी है, हल्का सा गर्म है रबड़ी हमारा, और रबड़ी को इस तरह से डाल लेते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं रबड़ी जो है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, हल्का पतला रबड़ी ही हमें इसमें रखना है। इससे जो रसगुल्ले हैं ना वो रबड़ी को एब्जॉर्ब करेंगे और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। चार से पाँच घंटे के लिए हम इसे इसी तरह से रख देते हैं। तो फ्रिज में आप इसे रखें ताकि ये अच्छी तरह से चिल हो जाए, और जितनी ज़्यादा देर हम इसे रखते हैं ना उतना ही ज़्यादा ये टेस्टी होते जाता है। तो हम इसे अब सर्व कर लेते हैं। अब जब भी rasmalai खाने का मन करे तो मार्केट की तरफ नहीं, किचन की तरफ दौड़िए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मुंह में घुल जाने वाली rasmalai की रेसिपी? रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.